मित्रो गेंगा रोग जिसको गलगंड बोलते हैं और गेंगा और गलगंड में गला फूल जाता है लटक भी जाता है सूजंग जैसी लगती है और गेंगा रोग को गोईटर बोलते है तो यह रोग आयोडीन की कमी के वज़े से होता है तो मैं आपको आज सीधा साथा सरल उपाए बताने जा रहा हूँ अब मार्केट में खूब गाजर आ रही है और उसका जूस रोजाना 150 ml से लेके 200 ml तक पियेंगे सुबह सुबह तो गलगंड गेंगा गोईटर का रोग बहुत जल्दी हो जाए मित्रो अगर किसी को गेंगा रोग हो जाए गोईटर रोग हो जाए जो गले में सूजन जैसी लगती है गला फूल जाता है और ये रोग होता है आयोडीन की कमी की बज़े से तो मित्रो इस समय बहुत जादा गाजर का सीजन चल रहा है देशी गाजन ले आए शाफ करें और उसका जूस 150 ml से 200 ml तक रोज सोब पियेंगे तो ये रोग आपको ज्यादा परिशान नहीं करेगा और ठीक हो जाएगा मित्रो ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रो को शेयर करना ना बूलें इसी के साथ नमतकार नेत्रपाल दुर्गा दास को स्वाहा कर लियां